आप सभी का स्वागत है Knowledge Square में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे अयोध्या राम मंदिर से जुड़े गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के बारे में। अयोध्या में राम मंदिर का भव्य उद्घाटन आज पीएम मोदी की गरिमामयी उपस्थिति के साथ संपन्न हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्राण प्रतिष्ठा समारोह के मुख्य अनुष्ठान को पूरा किया और रामलला की आरती की। 24 जनवरी 2024 से मंदिर को जनता के लिए खोल दिया गया। प्राण प्रतिष्ठा समारोह 22 जनवरी को दोपहर बारह दशमलव दो शून्य बजे शुरू हुआ, जिसके बाद पीएम मोदी ने कार्यक्रम स्थल पर संतों और प्रमुख हस्तियों सहित 8000 से अधिक लोगों की एक सभा को संबोधित किया। अपने संबोधन में पीएम ने कहा कि आज हमारे राम आए हैं। सदियों के लंबे इंतजार के बाद हमारे राम आ गए हैं। इस समारोह से पूरे देश में हर्ष का माहौल है। जो लोग अयोध्या नहीं पहुंच पाए उन्होंने भी इस ऐतिहासिक पल का आनंद लिए। इसके साथ ही राम मंदिर के उद्घाटन से दो दिन पूर्व मंदिर को समर्पित एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना। अयोध्या राम मंदिर में राम लला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह से पहले महाराष्ट्र में भगवान राम को समर्पित एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना। महाराष्ट्र के चंद्रपुर में सियावर रामचंद्र की जय लिखने के लिए तैंतीस हजार दो सौ अट्ठावन मिट्टी के दीपक जलाए गए, जो अपने आप में एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स के अधिकारी मिलिंद वेर्लेकर और प्रसाद कुलकर्णी ने मुनगंटीवार को इस सफल आयोजन के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का सर्टिफिकेट सौंपा। सुदर्शन पटनायक ने बनाया विश्व रिकॉर्ड। पद्मश्री पुरस्कार विजेता रेत कलाकार सैंड आर्टिस्ट सुदर्शन पटनायक ने अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा उत्सव से पहले भगवान राम की सबसे बड़ी रेत कलाकारी बनाकर विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। पटनायक ने सूरज घाट के पास राम कथा पार्क में रेत से राम मंदिर की 500 लघु प्रतिकृतियां बनाई हैं। 60 से अधिक देशों में राम नाम की गूंज। 22 जनवरी को दुनिया के विभिन्न हिस्सों में भी इस समारोह को लेकर लोगों में काफी उत्साह देखा गया। वाशिंगटन डीसी से लेकर पेरिस और सिडनी तक राम मंदिर को लेकर कई कार्यक्रम आयोजित किए गए। ये कार्यक्रम या तो विश्व हिंदू परिषद वीएचपी या 60 देशों में हिंदू प्रवासी समूहों द्वारा आयोजित किए जा रहे हैं। आशा है कि वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो को लाइक और शेयर कर भारत के इस रिकॉर्ड को दुनिया में प्रचलित करें। जय श्री राम।